ताकि पाइप थ्रू एंड थ्रू हो जाए। तो अब पाइप थ्रू एंड थ्रू हो चुकी है, अस्सी मीटर जा चुकी है, आर पार हो गई है पाइप। अब एन डी आर एफ और आर्मी ने ऑपरेशन टेक ओवर कर लिए हैं।
अच्छा अच्छा, अब कितना लगभग समय लगेगा? आप लोगों की बातचीत हुई होगी अधिकारियों से, वहां से लोगों को निकालने,
देखिए, अब कोशिश तो यही है कि जितना जल्द से जल्द हो सके उनको बाहर ले आएंगे, वही एम है सबका। तो उम्मीद है कि देखिए शाम तक सारे लोग बाहर आ जाने चाहिए सेफली, सब सेफ है, ये कंफर्मेशन आ गया था। तो let's see, शाम तक सब कुछ हो जाना चाहिए, रास्ता पूरा क्लियर हो चुका है।
रास्ता पूरा क्लियर हो चुका।
यस,
एक बार नाम बता दीजिए अपना।
संभव चावला,
संभव चावला, M A.
मापई से P E I.
तो देखिए, उत्तरकाशी टनल हादसे का आज सत्रहवां दिन है। बड़ी खबर और अच्छी खबर यह है कि टनल ब्रेक थ्रू हो चुका है, यानी कि अब जो है पूरी कमान सेना और एन डी आर एफ ने संभाल ली है। और थोड़ी देर में मजदूरों को वहां पर सबसे पहले एन डी आर एफ के लोग जाएंगे, फिर वहां पर बताएंगे कि आपको किस तरह से स्ट्रेचर जो उस पाइप के जरिए अंदर जाएगा और उसके बाद वहां पर किस तरह से सेफ्टी बेल्ट लगाए, किस तरह से पूरी तैयारी करके फिर वो वहां से बाहर निकलेंगे। एन डी आर एफ की टीम जो है दो घंटे में रेस्क्यू पूरा करेगी, ऐसी जानकारी सामने आ रही है। और विनोद जी लगातार हमारे साथ बने हुए। विनोद जी, जरा आप ये बताएं अब कि अब जो पूरे कमान है वो एन डी आर एफ की टीम संभालेगी। जैसा कि हम पहले भी चर्चा कर रहे थे कि एन डी आर एफ ने सिर्फ देश ही नहीं विदेशों में भी अपना लोहा मनवाया है, लेकिन इस पूरे टनल हादसे को आप कैसे देखते हैं, कितना चुनौतीपूर्ण रहा होगा?
देखिए, <clears throat> ये तो पूरा विश्व जानता है कि ये विश्व के एक सबसे कठिनतम टनल ऑपरेशंस में इसको गिना जा रहा है और जिस तरह से हमारी जो एजेंसीज हैं उनका समन्वय देखने को मिला है। हाँ, इसमें एक चीज ये जरूर है कि हमें इस तरह की, क्योंकि देखिए सबसे ज्यादा अगर आप देखें माइंस वगैरह या टनल्स वगैरह हैं तो भारत में काफी हैं और ये जितने भी ये कॉन्सेप्ट हैं वो सब भारत से ही लोगों ने सीखे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम अपना इस तरह का इक्विपमेंट केटर नहीं कर पाते हैं या हमारे पास इस तरह के जो जो साजो सामान है उसकी कमी रह जाती है, तो हमें विदेशों से एक्सपर्ट्स मांगने पड़ते हैं। और आलम यह है कि विदेशों में लोग, आपको मैं एक वाकया याद दिलाता हूँ, सिक्किम में फ्लड्स आए थे, उस समय मैं वहीं पोस्टेड था उसी एरिया में, और पूरी सड़क तीस्ता की बाढ़ की वजह से पूरी बह गई थी और वो बहुत इम्पोर्टेंट एक्सेस है सामरिक तौर पे भारतीय सेना के लिए और पूरे देश के लिए। तो बाकी जो बाहर से कुछ टीम्स को मंगाया गया और उनसे पूछा कि आप कितने दिनों में इस रोड को या इस ट्रैफिक को बहाल कर देंगे, तो उन्होंने कहा, किसी ने कहा कि साहब हम छह महीने लेंगे, किसी ने कहा पांच महीने लेंगे। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसा आ, आ, हमारी सशस्त्र सेनाओं का ऑर्गेनाइजेशन है, आर्मी का ऑर्गेनाइजेशन है, जिसने, आप बिलीव नहीं करेंगे, पैंतालीस दिन में वहां ट्रैफिक बहाल कर दिया।
तो इस तरह के वहां जज्बा लोगों में रहता है। और पूरा मतलब जो इंटरनेशनल एजेंसीज आई थी वो अचंभे में रह गई कि साहब आपके पास इक्विपमेंट के कमी थी, आपके पास उतना state of the art equipment नहीं था, लेकिन जो मोराल एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है ऐसे ऑपरेशंस में, जो आपके अंदर जज्बा है, जुनून है, वो बहुत काम करता है। और जिस तरह से लोगों ने इन मजदूरों की हौसला अफजाई की, अगर उनके साथ राबिता कायम नहीं होता तो शायद वो भी मेंटल ट्रॉमा में सकम कर जाते। लेकिन पूरा देश उनके साथ खड़ा था, उनको पूरी पल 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 की उनको खबर दी गई, उनको विटामिन्स और इस तरह के सप्लीमेंट्स और खाना, उनके परिवारजनों से उनसे बात कर कराई, तो उनका जो मनोबल है उसको ऊंचा रखा गया। तो ये मनोबल ऊंचा रखना दोनों का, रेस्क्यूअर का और रेस्क्यूई का, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और इस इसको दोनों एस्पेक्ट्स को बड़ा अच्छा तरीके से जो एजेंसीज थी उन्होंने बैलेंस किया।
दिन ये rescue operation चला और ये rescue operation विनोद जी कहीं ना कहीं बहुत सारे एग्जाम्पल भी सेट करने वाला है कि आने वाली जो चुनौतियां आगे आएंगी उनसे कैसे निपटना है। रैट माइनिंग की बात की जा रही है विनोद जी, जिनको एन जी टी ने बैन कर रखा है। पहले तो आपसे जानना चाहेंगे कि आखिर रैट माइनिंग को बैन क्यों किया गया, क्योंकि इनकी ही बड़ी भूमिका थी जिसकी वजह से आज ये rescue operation सफल हुआ है।
देखिए, रेट माइनिंग का जो कॉन्सेप्ट था, ये जो कोल की जो खदानें होती थी कोयले की, वहां से, और पहले आप देखिए इस, इस तरह के औजार या इस तरह के इक्विपमेंट नहीं हुआ करते थे। तो मैं आपने वो एक काला पत्थर फिल्म देखी होगी अमिताभ बच्चन की, और उसमें ज्यादातर इस तरह से मजदूर खदानों में जाते थे पुली के।
हम्म विनोद जी आएंगे आपके पास, आएंगे आपके पास कुछ वहां से बाइकें भी आ रही हैं क्योंकि लगातार rescue operation चल रहा है। उनके परिजन जो मजदूर अंदर फंसे हुए हैं उनके परिजन भी बाहर मौजूद हैं।
मोदी है तो मुमकिन है।
लेकिन ब्रेक थ्रू हो चुका है, अब कुछ ही पल में वो बाहर निकलेंगे। माना यह जा रहा है कि इसमें जो प्रोसेस है उसको शुरुआत की जाएगी और उसमें लगभग लगभग डेढ़ से दो घंटे का वक्त लगेगा जिसको कंप्लीट किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी हमने उनसे हमने बातचीत की तो उनका ये कहना था कि हमने प्रॉपर तरीके से इंतजाम किए थे, ऐसे इंतजाम किए थे कि आगे भी वो यहाँ पर रह सकते थे। क्यों? क्योंकि जो लाइफलाइन वाले पाइप थे वो बाकायदा डाले जा चुके थे। एक हॉरिजॉन्टल पाइप डाला गया था जो छह इंच का था, एक वर्टिकल डाला गया थ्रू जो है उन तक सारा खाना पानी और तमाम चीजें जो हैं जो जरूरी होती हैं रोजमर्रा के लिए वो उन तक पहुंचाई जा रही थी। लेकिन उनके लिए दिक्कत भरा समय ये था कि बीते सत्रह दिनों से उन्होंने सूरज की सूरज की रोशनी नहीं देखी। बीते सत्रह दिनों से उन्होंने अपनों से मुलाकात।